bhatoora बनाने के लिए हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए। दो कटोरी मैदा, वन टेबल स्पून शुगर, एक कटोरी कर्ड, बेकिंग सोडा, सॉल्ट, सूजी, बेकिंग पाउडर। अब हम एक प्लेट में सबसे पहले मैदा निकालेंगे, उसमें हम सूजी ऐड करेंगे, टेस्ट अनुसार साल्ट ऐड करेंगे, शुगर डालेंगे। शुगर डालने से हमारे भटूरे का कलर जो है बहुत अच्छा आता है। अब हम इसमें एक कटोरी कर्ड ऐड करेंगे और अब इसमें हम ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो इसमें घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने इसमें टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करा है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम। उसके बाद हम one tablespoon baking powder, half tablespoon baking soda add करेंगे और ल्यूक वार्म वाटर की हेल्प से हम इसका सॉफ्ट डो लगाएँगे। हमें इसका सख्त डो नहीं लगाना है, सॉफ्ट डो लगाना है। अच्छे से हम इसे गूंद लेंगे। अब हमारा आटा गूंद के तैयार है। देखिए, हमें इतना सॉफ्ट आटा लगाना है। अब हम इसे रेस्ट करने के लिए कैसरोल में रख देंगे और इसके ऊपर थोड़ा ऑयल लेके इसको अच्छे से हम ग्रीस कर देंगे। कम से कम हम इसे हाफ आवर के लिए रेस्ट करने के लिए रखना है और आप इसे टू आवर थ्री आवर के लिए भी रख सकते हैं, उससे बेस्ट रिज़ल्ट मिलेंगे आपको। अब इसको रेस्ट करे हुए टाइम हो चुका, हमने निकाल लिया इसको। देखिए आप, इसमें खमीर उठ गया अच्छा सा। तो अब हम इसे वापस चिकना करेंगे और इसे चिकना कर कर इसकी लोइयाँ बनाएंगे। इसके हमें पेड़े तोड़ने हैं। पेड़े बनाते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें क्रैक्स न हो। अगर क्रैक्स होंगे तो हमारा भटूरा बिल्कुल नहीं फूलेगा, इसलिए सारे क्रैक्स को निकाल के ऐसे इसका लोए बना लें। बस बेलन की हेल्प से हमें इसे बेलना है। उसके बाद हम चकले और बेलन को हमारे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। हमें सूखे मैदे का इस्तेमाल नहीं करना है, इसके अंदर ऑयल का इस्तेमाल करना है। इधर हमने ऑयल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हमारा ऑयल हम चेक कर लेंगे, थोड़ा सा आटा डाल के देख लेंगे। भटूरे तलने के लिए हमें थोड़ा अच्छा गर्म तेल चाहिए। हम देख रहे हैं हमारा ऑयल बिल्कुल रेडी है। अब हम भटूरा बेलेंगे। आप भटूरा आपकी मनपसंद, जैसा आपको पसंद हो वैसे शेप में बेल सकते हैं। मैंने राउंड शेप में बेला है।
किनारे को अच्छे से, किनारे और बीच के हिस्से को अच्छे से बराबर से बेलना है हमें। मोटा नहीं रखना है किसी हिस्से को मोटा, किसी को ऐसे पतला नहीं, बिल्कुल बराबर से बेलना है हमें इसे। किनारे भी पतले होने चाहिए इसके। वो गर्मा गर्म तेल में इसको तलना है हमें। तब हमारा भटूरा हम ऑयल में डालेंगे। ये देखिए, हमें स्पून की हेल्प से इसे दबाते हुए तलना है। ये देखिए आप, हमारा भटूरा धीरे धीरे फूलने लगा है। अब स्पून की हेल्प से हमें गर्मा गर्म ऑयल इस पर डालना है ताकि इसकी जो ऊपर की लेयर है वो भी क्रिस्पी बने। और हमने भटूरे के अंदर सूजी डाली है जिससे भटूरा बैठेगा नहीं, फूला का फूला रहेगा। ये देखिए आप, भटूरा बिल्कुल तल के रेडी है। आप भटूरों को गर्मा गर्म ही सर्व करें, गर्मा गर्म ही भटूरे बहुत अच्छे लगते हैं। हमारा भटूरा तल गया है, अब हम इसे निकाल लेंगे। आप इसे छोले के साथ, पनीर की सब्ज़ी के साथ सर्व करें। ये देखिए, हमारे भटूरे रेडी हैं। आप भी ट्राई करें इस रेसिपी को। थैंक्स।